अगर आप अकेले फिशिंग करने जाते हो तो इस वीडियो को देखने के बाद उसको भी जाना बंद कर दोगे आप देखे होगी कि ज्यादा तर फिशर जो है रात को मतलब सूरस ढलने के बाद भी फिशिंग करने जाता है क्योंकि उससे ज्यादा फिश हूख होते है लेकिन क्या आपने एक चीज नोटिस किया जो फिशर होते हुआ वो एक टीम मना के जाते है बलकि अकेले अकेले क्यों नहीं जाते है इसके पीछे एक डार्क स्टोडी है जो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कहा जाता है कि नदियों में जो है नेगेटिव एनर्जी भटकती रहती है और वो नेगेटिव एनर्जी खास करके फिशर को एट्रेक करती है जो फिशर अकेले होते है इसलिए कभी भी अकेले फिशिंग करने मत जाना बलकि दो तीन लोग को साथ लेके जाने चोड़ो यार इतना दिक्कत की इस बात का हम तो दिन में जाएंगे फिशिंग करने तो फिर एक बात सुनों टाइम डिविल मैंटर नहीं करते है अगर मेरी बात विश्वास नहीं होता तो किसी 19th century की oldest man से जाके पूछ सकते हो